नमस्ते, स्वागत है आपका MummyTuber india में। आज मैं लेके आई हूँ jolly phonics group 3 की वर्कशीट्स। ग्रुप 3 के जो साउंड्स हैं वो हैं ग, अ, अ, ल, फ, ब। ये सारे साउंड्स इंट्रोड्यूस कराने का तरीका, ये वर्कशीट्स कराने का तरीका, एक्टिविटीज़, blending, segmenting सब कुछ मैंने ऑलरेडी डिटेल में बताया है। वो वीडियो देखने के लिए आप आई बटन में क्लिक करिए और वहाँ से वो वीडियो देखिए। अब उस वीडियो में मैंने वर्कशीट्स बताई हैं कि कब आपको कौन सी वर्कशीट इंट्रोड्यूस करनी है, और इस वीडियो में मैं ये वर्कशीट्स ही डिटेल में दिखा रही हूँ। ये सारी हैंडमेड वर्कशीट्स हैं, मैंने बहुत आसानी से घर पे बनाई हैं और बच्चे को दे देती हूँ स्केच पेन या इस तरीके का फेल्ट टिप पेन दे देती हूँ और बच्चा इससे करता है, इरेज करता है, यानी कि रीयूजेबल वर्कशीट्स हैं इस फाइल में लगाने के बाद। पहली वर्कशीट है ये, match the picture that begin with the sound ग। बीच में एक बड़ा सा जी बना दिया है। अब इसमें बच्चा कलर कर सकता है, स्टिकर्स लगा सकता है, कुछ भी कर सकता है, फिंगर पेंटिंग कर सकता है और बच्चे को वो पिक्चर्स इससे मैच करनी है जो ग से शुरू हो रही हैं। ग्वावा, ग्लव्स, गिफ्ट, कैट ये नहीं होगा, ग्रेप्स, बैट ये भी नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट इसी तरीके से औ की वर्कशीट है, same match the pictures that start with sound औ। सिजर ये नहीं होगा, ऑस्ट्रिच होगा, ऑक्टोपस होगा, ऑर्किड्स होगा, ऑरेंज होगा। अगेन अ की वर्कशीट है, अंपायर ये होगा, अर्न ये भी होगा, अम्ब्रेला होगा, अंडरवेयर ये होगा, ये आउल नहीं होगा। देन अ की एक और वर्कशीट है, इसमें मैंने बनाया है एक अम्ब्रेला। अब बच्चा ये अम्ब्रेला कलर कर सकता है और साथ में ही blending प्रैक्टिस कराई है। तो बच्चे को ट्रेस करना है और उसके बाद ट्रेस करने के बाद साउंड आइडेंटिफाई करनी है और वर्ड्स को रीड करने की कोशिश करनी है। Colour the umbrella, trace and read the words. Bun, sun, gun, cup, cub, fun, sunk, spun, gunk. और ये जितने वर्ड्स हैं, इस सारे ग्रुप के वर्ड्स हैं, वो आपको उस वीडियो में मिल जाएंगे जिसमें मैंने डिटेल में सब, सॉरी, सब समझाया है। उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करिएगा, आपको पूरा वर्ड बैंक मिल जाएगा, पूरे वर्ड की लिस्ट मिल जाएगी। नेक्स्ट, लीफ, लंच, ये आउल ये नहीं होगा मैच, लोटस, लिजर्ड ये मैच होंगे। इसी तरीके से साउंड की वर्कशीट है, फ्लैग, फुटबॉल, फ्लास्क, फैन, ये यार्न ये नहीं होगा। Then trace and read the words written on the fish. Fishes बनी हैं, बच्चा चाहे तो इन्हें कलर कर सकता है और जो भी वर्ड्स लिखे हैं बच्चे को ट्रेस करना है और उन बच्चे और उस वर्ड्स को रीड करने की कोशिश करनी है। नेक्स्ट ये देखिए, इसमें लेफ़्ट राइट का थोड़ा कॉन्सेप्ट यूज़ किया है, मतलब बीच में थोड़ा आई क्यू मैथ्स भी डाल दिया है फोनिक्स के साथ। अब आप इन फिशेस पे भी वर्ड्स लिख सकते हैं, जैसे सॉरी लेटर्स लिख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया तो बच्चा ये ये तो पढ़ेगा। अब मैंने यहाँ लिख दिया ब, ऐसे आप कुछ भी लिख सकते हैं और बच्चे से वो साउंड आइडेंटिफाई करने को बोल सकते हैं। आप वर्ड लेटर्स चेंज कर सकते हैं और इसको बार बार यूज़ कर सकते हैं। साथ में आप बच्चे से पूछ सकते हैं which fish is going towards the left, which is which fish is going towards the right. तो थोड़ी मिक्स्ड वर्कशीट है ये। Next, match the pictures that begin with B sound, balloon, bed, peacock, ये नहीं होगा, बाइसिकल, बेल, ये दोनों मैच होंगे। अब ये है अपर केस लोअर केस की, क्योंकि बच्चा दोनों ही पढ़ता है जॉली फोनिक्स पढ़ते टाइम। वैसे हम लोग प्रेफर करते हैं लोअर केस से पढ़ाने के लिए एंड ये सही तरीका भी है, मतलब शुरुआत लोअर केस से करते हैं। एक बार बच्चा जब एक दो ग्रुप्स पढ़ चुका होता है तो अपर केस भी इंट्रोड्यूस करते हैं। तो बच्चे को अपर केस से लोअर केस लेटर्स को मैच करना है। Next, circle the correct letter sound. अब यहाँ पे जो पिक्चर्स हैं उनका जो बिगनिंग साउंड है वो यहाँ पे सर्कल करना है। ल लॉलीपॉप, फोर, ग गोस्ट, ल लॉक, ब बोट, ओ ऑक्टागन। और ये वर्कशीट्स मैंने अपनी बेटी को करते हुए भी दिखाई हैं, वो वीडियो भी बहुत जल्दी मैं अपलोड कर दूंगी, आप आई बटन में एक बार लिंक ज़रूर चेक कर लीजिएगा। नेक्स्ट है read the words in the octopus and trace them. अब देखिए वर्ड्स वही होते हैं जो साउंड्स ऑलरेडी बच्चे पढ़ चुके होते हैं, यानी जो मैं वर्ड बैंक की बात कर रही हूँ, वर्ड लिस्ट जो आपको आ, पहले वीडियो में मिलेगा जिसमें मैंने ये सारी साउंड्स डिटेल में बताई हैं, तो उसमें आप जो जब देखेंगे तो देखेंगे कि वही वर्ड्स हैं, वही लेटर्स हैं जो बच्चे पढ़ चुके हैं जिनका साउंड। तो ये हमें बहुत ध्यान रखने वाली बात है कि इस मोमेंट पे हम बच्चे को वही वर्कशीट्स कराएं, वही चीज़ प्रैक्टिस कराएं जो बच्चा ऑलरेडी साउंड पढ़ चुका है। आप मिक्स एंड मैच कराएंगे, कुछ साउंड्स पढ़ी हुई, कुछ साउंड्स उसने नहीं पढ़ी है, तो बच्चा कंफ्यूज हो जाएगा, तो ऐसे मत करिएगा। अब जैसे ये बी ओ बी, ब ओ ब, bog, pot, sod, moss, dock, और उसके अलावा यहाँ पे भी कुछ वर्ड्स दिए हैं। नेक्स्ट वर्कशीट है read the words in the middle, match each word to the picture on the sides that rhymes with it. अब बच्चे को राइमिंग वर्ड का कॉन्सेप्ट भी समझ में आने लगता है इतनी प्रैक्टिस करने के बाद। तो जैसे यहाँ पे है वर्ड, पहला वर्ड पहले तो बच्चे को रीड करने की कोशिश करनी है, रेड। अब पिक्चर देखनी है कि रेड से राइमिंग कौन सा वाला है यहाँ पे पिक्चर। तो ये देखिए pig, sun, dog, pin, crab, bed, तो रेड बेड। ऐसे ही log, dog, big, pig, grab, grab का क्या होगा क्रैब, फन, and sun, mat, bat, tin, pin, pus, bus. इस तरीके से ये मैच होगा। नेक्स्ट वर्कशीट है do you know the sounds, trace over the dotted lines, then draw a picture of something that begins with each sound. तो बच्चा पहले साउंड आइडेंटिफाई करेगा, फिर कुछ भी वो ड्रॉ करेगा जो इस साउंड से शुरू होता है, जैसे एप्पल ड्रॉ कर सकता है, एंट ड्रॉ करने की कोशिश कर सकता है। यहाँ पे हमें ये नहीं है कि हम उसकी ड्राइंग परफेक्ट कराएं, हमारा ये आइडिया नहीं है। बच्चा कुछ भी टेढ़ा मेढ़ा भी ड्रॉ करता है बट वो सही कोशिश करता है, मतलब साउंड वाला ही वर्ड ड्रॉ करने की कोशिश करता है, यानी कि आपकी ये वर्कशीट्स बनाना सक्सेसफुल हो गया। नेक्स्ट है choose the right word for each picture and write it underneath. अब मैन है और यहाँ पे तीन वर्ड्स हैं, तो बच्चे को मैन पढ़ना तीनों है क्योंकि तीनों को बिना पढ़े वो बता नहीं पाएगा कि ये क्या बना है, और जब वो सही पढ़ ले तो यहाँ पे लिखे। ये लॉग बना है तो फ्रॉग, लॉग, डॉग, यहाँ पे लॉग लिखेगा। टिन, किन, पिन, पिन लिखना है। सैट, सिप, सन, सन लिखना है। Neck, nut, net, net, hat, hut, hen, hat, cat, cup, sap, cup, bat, bit, mat, bat, hen, hat, hut, hen. Next worksheet, hear the sounds in the words, trace and read them, then draw a picture of each sound. अब बच्चे को ये यहाँ पे पहले ट्रेस करना है, फिर साउंड आइडेंटिफाई करके ब्लेंड करके रीड करने की कोशिश करनी है, और जब रीड कर ले तो यही जो वर्ड दिया है यहाँ पे उसको उसकी पिक्चर ड्रॉ करनी है। Cap, sun, mat, hat, sorry hen, bus, cup. Next, match the pictures with the correct words. तो ये सिंपल पिक्चर बना है और बच्चे को उससे मैच करना है। तो ये मैट है तो बच्चे को ध्यान से सारे वर्ड्स देखने हैं, अगर वो पढ़ लेता है एट तो इससे मैच करना है। तो mat, cup, sorry mug, sun, cap, pin, net. Next worksheet, When two letters that make the same sound come together, you only say the sound once. ये मैंने ग्रुप वन में भी अपने डिटेल्ड वीडियो में बताया था कि जब दो लेटर्स सेम साउंड वाले एक साथ आते हैं तो हमें साउंड सिर्फ एक बार बोलनी है। एग्जाम्पल ये है ड र ए स, दो बार एस आ रहा है लेकिन हम साउंड सिर्फ एक बार निकालेंगे स, तो ड्रेस, र र ए ब इ ट, रैबिट। देखिए छोटे बच्चे तो इतने बड़े वर्ड्स अभी ब्लेंड नहीं कर पाएंगे, मतलब इन इतने ये five letter six letter words blend नहीं कर पाएंगे। ये वर्कशीट थोड़े बड़े बच्चों के लिए है, मतलब करीब पाँच साल से ऊपर के बच्चों के लिए है, क्योंकि वही लोग इतने बड़े वर्ड्स ब्लेंड कर सकते हैं। लेकिन स्टिल आप कोशिश करा सकते हैं, अगर नहीं कर पाए तो प्लीज़ फ्रस्ट्रेट होके आप बच्चे को फोर्स मत करिएगा, आप थोड़े दिन बाद ट्राई करिएगा।
और ये फाइनल है एक game, roll the dice, move and read the word. यहाँ आप दो जो लूडो वगैरह होते हैं तो आप उसके दो पिन्स, दो गोटियाँ ले सकते हैं, आप यहाँ रख सकते हैं, अपने बच्चे के साथ ये गेम खेल सकते हैं। आपने डाइस घुमाया, अगर मान लीजिए डाइस में आया थ्री, तो बच्चा स्टार्ट से चलेगा वन टू थ्री। अब थ्री पे जो वर्ड है उसको रीड करने की कोशिश करेगा, करता है नहीं करता है वो बात की बात है, बट कोशिश करे एटलीस्ट। उसके बाद आपकी टर्न, इसी तरीके से आपने चला और मान लीजिए आपका आ गया फोर, तो वन टू थ्री फोर पे है मूव टू सेवन, तो सेवन पे है ये वर्ड मॉप, आप उसको रीड करके बताइए। और आप सिंपल ऐसे मत रीड करिए, सेवन पे गोट रख के बोलिए मॉप, नहीं, बच्चे को आप ब्लेंड करने सिखा मतलब दिखाइए और उसको सिखाइए भी, ऑप मॉप। फिर ऐसे ही आपकी टर्न, बच्चे की टर्न, और जो पहले यहाँ विन तक आ जाएगा वो विनर होगा। एंड अगेन ये सारे वर्ड्स आपको वर्ड लिस्ट में मिल जाएंगे। कैसा लगा आपको ये वीडियो? प्लीज़ मुझे शेयर करके ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में अगर हेल्पफुल रहे तो। और अगर आपके पास कोई वर्कशीट्स बनाने के आइडियाज़ हैं तो वो भी मुझे बताइए, और भी व्यूवर्स को हेल्प मिलेगी। देखते रहिए MummyTuber india। धन्यवाद।